दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग आधुनिक भारत के अंतर्गत गाँधी - इरविन समझौता के बारे में पढ़ेंगे। यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel bihar gk tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसके नोट्स को पढ़ेंगे। तो आइए इसके नोट्स को पढ़ते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन के विस्तारित होते स्वरूप को देखते हुए वायसराय इरविन ने देश में सौहार्द का वातावरण उत्पन्न करने के उद्देश्य से 26 जनवरी 1931 को गांधी जी को जेल से रिहा कर दिया। तेज बहादुर सप्रू तथा एम आर जयकर के प्रयत्नों से गांधी एवं इरविन के मध्य फरवरी 1931 में दिल्ली में वार्ता आरंभ हुई। 5 मार्च 1931 को दोनों के मध्य एक समझौता हुआ, जो गाँधी - इरविन समझौता के नाम से जाना जाता है। इस समझौते के परिप्रेक्ष्य में सरोजिनी नायडू ने गांधी और इरविन को दो महात्मा की संज्ञा दी। गाँधी - इरविन समझौते के अनुसार पहला है, गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने के लिए तैयार हो गई। वहीं दूसरा, सभी युद्धबंदियों जिनके विरुद्ध हिंसा का आरोप नहीं था को रिहा करने का आदेश दिया जाए। तीसरा है, विदेशी कपड़ों और शराब की दुकानों पर शांतिपूर्ण धरना देने का अधिकार। चौथा, समुद्र तटीय प्रदेशों में बिना नमक कर दिए नमक बनाने की अनुमति। और चौथा, कांग्रेस द्वितीय सम्मेलन सॉरी कांग्रेस द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए तैयार हो गई, परंतु इस समझौते ने जनता को निराश किया क्योंकि भगत सिंह, सुखदेव एवं राजगुरु को फांसी न दिए जाने की जनता की मांग को इसमें सम्मिलित नहीं किया गया था। इरविन के जीवनीकार एलन कैंपबेल जॉनसन ने गाँधी - इरविन समझौता में महात्मा गांधी के लाभों को सांत्वना पुरस्कार और इरविन के एकमात्र आत्मसमर्पण के रूप में बातचीत के लिए सहमत होने को कहा था। अब आइए चलते प्रश्न को उसको देखते हैं। तो पहला प्रश्न है, गाँधी - इरविन समझौता हुआ मुख्य रूप से, तो इसका उत्तर है ए, गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस की भागीदारी सहज करने के लिए। गांधी जी ने फरवरी 1931 में वायसराय लॉर्ड इरविन से भेंट की और उनकी बातचीत 15 दिनों तक चली, जिनके परिणाम स्वरूप 5 मार्च 1931 को एक समझौता हुआ, जिसे गाँधी - इरविन समझौता के नाम से जाना गया। इस समझौते के तहत कांग्रेस को सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करना पड़ा। कांग्रेस द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए तैयार हो गई। वस्तुतः प्रथम गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस शामिल नहीं हुई थी।
यह समझौता मुख्य रूप से गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस की भागीदारी सहज करने के लिए हुआ था। अब अगला प्रश्न है, गांधी इरविन समझौता पर हस्ताक्षर हुआ कब? तो इसका उत्तर है ए 1931 में। गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को संपन्न हुआ। इस समझौते के अनुसार पहला, गांधी जी के नेतृत्व में कांग्रेस सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने के लिए तैयार हो गई। दूसरा, सभी युद्धबंदियों जिनके विरुद्ध हिंसा का आरोप नहीं था को रिहा करने का आदेश। और तीसरा है, विदेशी कपड़ों और शराब की दुकानों पर शांतिपूर्ण धरना देने का अधिकार। चौथा है, समुद्र तटीय प्रदेशों में बिना नमक कर दिए नमक बनाने की अनुमति। अब आइए चलते अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, गांधी इरविन समझौता हुआ था कब? तो इसका उत्तर है बी 1931। अगला प्रश्न है, 5 मार्च 1931 को निम्न में से कौन समझौता हुआ? तो इसका उत्तर है सी इरविन गांधी समझौता। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका स्थगन गांधी इरविन समझौता में किया जाना प्रस्तावित था? तो इसका उत्तर है डी सविनय अवज्ञा आंदोलन। अगला प्रश्न है, गांधी इरविन समझौते के हस्ताक्षरित होने में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो इसका उत्तर है सी तेज बहादुर सप्रू। सविनय अवज्ञा आंदोलन के विस्तारित होने स्वरूप को देखते हुए वायसराय इरविन ने देश में सौहार्द का वातावरण उत्पन्न करने के उद्देश्य से 26 जनवरी 1931 को गांधी जी को जेल से रिहा कर दिया। तेज बहादुर सप्रू तथा एम आर जयकर के प्रयत्नों से गांधी एवं इरविन के मध्य फरवरी 1931 में दिल्ली में वार्ता आरंभ हुई। 5 मार्च 1931 को दोनों के मध्य एक समझौता हुआ जो गांधी इरविन समझौता के नाम से जाना जाता है। इस समझौते के परिप्रेक्ष्य में सरोजनी नायडू ने गांधी और इरविन को दो महात्मा की संज्ञा दी थी। अब आइए चलते अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, गांधी इरविन समझौता में किसने मध्यस्थ की भूमिका अदा की? तो इसका उत्तर है बी तेज बहादुर सप्रू। अब आइए चलते अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित व्यक्तियों में से किसने इरविन तथा गांधी को दो महात्मा कहा था? तो इसका उत्तर है बी सरोजनी नायडू। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने गांधी इरविन समझौता में महात्मा गांधी के लाभ को सांत्वना पुरस्कार कहा था? तो इसका उत्तर है बी एलन कैंपबेल जॉनसन। इरविन के जीवनीकार एलन कैंपबेल जॉनसन ने गाँधी इरविन समझौता में महात्मा गांधी के लाभों को सांत्वना पुरस्कार और इरविन के एकमात्र आत्मसमर्पण के रूप में बातचीत के लिए सहमत होने को कहा था। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अपने प्रारंभिक उत्तर पत्रक में इस प्रश्न का उत्तर विकल्प ए को माना था, परंतु संशोधित उत्तर पत्रक में विकल्प बी सही उत्तर मान लिया गया, जो कि सही है। तो यह आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न था। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं नए चैप्टर के साथ। आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।